इमाचल की कुलू में अचानक लगी आग से एक तीन मंजिला मकान पूरी तरह से जलकर राक हो गया घटना कुलू के कलवारी गाउं की है जहाँ पर लखनी से बने एक तीन मंजिला मकान में आग लग गए आग इतनी तेजी से फैली कि किसी को आग बुझाने का मौका नहीं मिला देखते ही देखते मकान के उपर तक आग की तेज लपते दिखाई देने लगे और कुछ देर में ही पूरा का पूरा मकान आग में चल गया पिल्हाल आग लगने के कारणों का पता नहीं चलपायाई है रहा है को मैं युब में एक दुकानदार लोगो बेच खाने पीने के सावाद को लेका जमकर हंगामाखत caution कि दुकानदार लोगों को सरकार की तरफ से बाटा जाने वाला जो खाना था उसे कम बाट रहा था और इसका विरूद जताने पर दुकानदार और उसके साथियों ने शिकायत करने वाले लोगों से मारपिट शुरू कर दी इसके बाद आसपास के कई लोग भी महां पहुंच कुछ लोग दोनों पक्षों को अलग करने की कोशिश भी करते दिखे कई महिलाओं ने भी लोगों को रोकने की कोशिश की लेकिन हंगामा जारी रहा हाला कि काफी देर बाद वो सभी लोग वहां से चले गए जंग के मैदान में जीत उसी को हासल होती है जिसके इरादों में फॉलाद भरा हो 1971 की जंग हो या जून 2020 में भारत और चीन के बीच होई खुनी जड़ब एक नाम हमेशा से चर्चा का सबब बनाता रहा है और वो है पिहार रेजिमेंट का साहस की अभूत पूरू पढ़कर धाए लिखने वाली इस रेजिमेंट ने लदाख में जो कुछ कर दिखाया उसकी आज एक बार फिर से मिसाल दी जा रही है आई आपको भी दिखाते हैं हौसले और जजबे की वो कहानी जिसकी चर्चा इस वक्त पूरे देश में हो रही है गल्वान घाटी में पकड़ा गया चीन का कर्ण सूत्रों के हवाले से आई ये जानकारी भारतिय सेना के उन जावाजों की कहानी बताती है जिनोंने लाइन आफ एक्चुल कंट्रोल पर लड़ते हुए चीन को उसकी करतूत का करारा जवाद दिया सूत्र बताते हैं कि दोनों देशों के बीच तेन दिन तक चली बैठक के बाद चीन के कर्णल को तभी रिहा किया जब चीन ने दस भारतिय सेनिकों को रिहा किया आईए अब आपको बताते हैं उस रेजिमेंट की कहानी जिसने गलवान घाटी में चीन के सेनिकों को धूल चटाने का काम किये जिनके शौर की कहानिया इतिहास में दर्ज हैं जिनके बाहूबल की दास्ता तशकों से सुनी और सुनाई जाती है जिनकी शहादत के किस से अडिक हिमाले सा साहस दिलाते हैं जिनकी जिनकी जिन्दगी का मकसद कर्म ही धर्म है जिनके लहू का एक एक कत्रा देश की हिपाज़त के लिए पहता है यह कहानी उस बिहार रेजिमेंट की है जिसने गलवान घाटी में चीन के गुनाहों का एक बार फिर मुहतोर जवाब दिया है 15 जून की रात देश जब चैन की नीन सो रहा था तबला दाख में भारत चीन सीमा पर वो हुआ जिसका अंदाजा किसी को नहीं था दसकों बाद भारत और चीन के बीच खूनी छड़प हुई जिसमें देश के 20 रणबाकुरों ने अपनी सहादत दी इन 20 जवानों में ज्यादा तर बिहार रेजमेंट से तालूक रखते थे जिन्होंने कई घंटों तक चली इस खूनी जड़प में चीन के छक्के छुड़ा दिये हजारों फीट की उचाई पर जहां माइनस में तापमान था वहाँ देश के जवानों ने अभूत पूर्व साहस का न सिर्फ परिचे दिया बलकि एक बार फिर देश का सिर्फ फक्र से उचा कर दिया जीन को जरा भी यकीन नहीं था कि धोखे से किये गए हमले का उन्हें भरतिय सेना के जवान ऐसा जवाब देंगे कि चीन की सेना को अपने जवानों की मौत के आकड़े छिपाने पड़ जाएंगे हलकि इस दोरान विहार रेजिमेंट की सोलामी बटालियन के कमांडिंग आफिसर गर्णल बी संतोष बाबु शहीद हो गए इनके अलावा इसी रेजिमेंट के सिपाही अमन कुमार, चंदन कुमार, दीपक कुमार, गणेश कुंजाम, गणेश राम, केके ओजह, राजेश ओराम, सीके प्रधान, नायब सुविदार नंदुराम, हवलदार सुरील कुमार, और बारवी बटालियन के जैकिशोर सिंग देश की हिफाज़त करते हुए वीर गती को प्रात्त हुई, देश सदमे में जरूर है, लेकिन इनके शौरी की कहानिया हर किसी के जहन में है, ऐसा नहीं है कि बिहार रेजिमेंट में सिर्फ बिहार के लोगों की ही भरती की जाती है, देश की आजादी से पहले 1941 में अपने बाहुबल का पर्चे देते हैं, लेकिन मूल रूप से बी संतोष बाबु तेलंगाना के सुर्या पेट के रहने वाले थे, उनकी शहादत ने बिहार रेजिमेंट की वीर गाथा में एक और नया अध्याय जोड़ दिया है, बिहार रेजिमेंट के बारे में कहा जात है कि ये देश की एक ऐसी रेजिमेंट है, जो किसी भी माहौल में दुश्मनों से लोहा ले सकती है। और बहदुरी के साथ करते हैं। जैगोश करके तुश्मनों पर हमला बोलते हैं। बिहार रेजिमेंट के नाम भारत की आजादी से पहले ही पांच मिलिटरी क्रॉस और नौ मिलिटरी मेडल थे। जब याजादी के बाद से अब तक इस रेजिमेंट के खाते में साथ अशोक चक्र, नौ महवीर चक्र और इक्स कीरती चक्र, सत्तर शौरे पदक समेथ सेना के कई पुरसकार और मेडल हासिल हो चुके हैं। बड़ा क्रम के पोस्टर पर बिहार रेजिमेंट का यही चहरा ऐसी सैकडो कहानियों का गवा है जिनकी वज़ा से देश का मान हमेशा उचा हुआ है। महराज के नाकपूर में एक साथ 30-35 गारियों में तोरफोर का मामला सामने आया है। चीन के साथ चल रहे सीमा विवात के बीच खूफे अजेंसियों के जानकारी उनको मिली कि चीन भारत पर बड़े साइबर हमले की साज़श रहा है। जनकारी के मताबिक साइबर हमले के साज़श में भारत की सरकारी एजेंसियां और सरकारी दफ्तरों को निशाना बनाया जा रहा है। बताये जा रहा है कि चीन की साइबर आर्मी के पास 20 लाख लोगों के पॉस्नल इमेल आईडीज हैं और मेल के जरिये ये साइबर हमला किया जा सकता है। और रोबोटों को उतार दिया। बताया गया कि कोरोना वारिस के खतरे की वज़े से रेस्टरॉंट ने कॉन्टाक्लेस फूड सर्विस की शुरुआत की। किचिन में शेफ की जरूरत ही नहीं पड़ी। सब काम मशीन नहीं कर दिया। रेस्टरॉंट में मशीनों का इस्तमाल सिर्फ रसोई तक ही सिमित नहीं दिखा। वहाँ खाना परोसने का जिम्मा वेटरों की जगा रोबोट समालते नजर आए। एक तस्वीर में दिखा कि खाना लेकर रोबोट टेबल पर पहुँचा तो ग्राहक भी हैरान रहे गए। रेस्टरॉंट के अंदर ओर्डर लेने के लिए भी कर्मचारी नहीं दिखे बलकि उनकी जगा एक टच्सक्रीन लगी नजर आए। और तो और रेस्टरॉंट से खाना लोगों के घरों तक डिलिवर करने का काम भी रोबोट ही करते दिखे। पूलिस को अंतर राष्री समुदरी सीमा के पास से चरडास के ते सो पच्टर पकेर्ट्स लावारेस पड़े हुए मिले कोसकार्डों बेस्टरॉंट के साथ पुलिस अलाके में पैत्रोलिंग कर ले थी और रान चरड़े थी ते से पहले भी इस अवारे से एल्ले इसी अ तैर कर बाहर आ रहा है लदाक में भारत और चीन के बीजारी तनावफ पर अमेरिका से रूस तक ने जिस तरह खुलकर भारत का साथ दिया वो चीन के लिए बड़ा संदेश है अमेरिका ने गलवान घाटी में शहीद हुए भारत के जवानों कुश्ण धांजली दी चीन पर खुला आरोब भी लगा दिया कि उसने महामारी के बीच भारत की जमीन कबसाने की कुटल चाल चली जोकि रूस भी चीन की फितरत को जानता है लेहाजा वो भी भारत के साथ खड़ा है सीमा विवाद पर चीन को लगा करारा जटका भारत को मिला रूस का साथ लगदाक सीमा की गलवान घाटी में 15 जून को हुई भारती और चीन सेनिकों के बीच हिंसक जड़ब के बाद दोनों देशों के बीच हालात सुधरे नहीं है सीमा पर तनाव बना हुआ है लेकिन इस दोरान चीन के लिए एक बरी खबर आई है और वो ये कि रूस भारत के साथ खड़ा है सुत्रों के मताबिक रूस ने चीन के साथ सीमा पर जारी टकराव के बीच भारत को उसके परियासों में उसके समर्थन का आशवासन दिया है रूस ने कहा कि भारत और चीन दोनों ही उसके करीबी पार्टनर और दोस्त हैं लहाजा वो कभी ये नहीं चाहेगा कि भारत और चीन के बीच विवाद बढ़े रूसी विदेश मंतरी सरगई लावरोव और भारत में रूस के राज़दूद निकॉलाई कुदाशेव ने भारत चीन सीमा विवाद के जल्द हल होने की उमीद जताई है भारत में रूस के राज़दूद निकॉलाई कुदाशेव के मताबक हम एलेसी पर तनाव कम करने के प्रयासों के सभी चरणों का स्वागत करते हैं जिसमें दो विदेश मंतरियों के बीच बातचीत भी शामिल है और आशावादी बने रहें दरसल 23 जून को रूस भारत और चीन के विदेश मंतरियों की वर्चुल मीटिंग होनी है और बहुत मुम्किन है कि इस मीटिंग के दारान गलवान घाटी में हुए हिंसक जड़ब और लद्दाक सीमा पर तनाव कम करने के मुद्दे पर बातचीत हो 23 जून को रुष्या में रुष्या, इंडिया और चाना के वर्म इस्टर्स की बातचीत है ये विडियो कॉंफरेंस है इसका मुख्य मुद्दा है कि जो पैंडेमिक है इसके साथ कैसे निबढ़ा जाए इसमें लदाक तो इस्चु बनता ही नहीं सिर्फ रूस ही नहीं पलकि अमेरिका भी गलवान घाटी के मुद्दे पर भारत के साथ खड़ा दिखाई दे रहा है अमेरिकी राष्ट पती डॉनल्ड ट्रम भी कह चुके हैं कि वो इस मुद्दे पर भारत और चीन दोनों के साथ बातचीत कर रहे है दरसल कोरोना वाइरस के मुद्दे पर चीन से दुनिया के कई देश नाराज चल रहे हैं खासकर अमेरिकी राष्ट पती ड्रम ने तो एक ऐसे रोड मैप का खाका तयार कर लिया है जिसके अमल में आते ही चीन दुनिया से एकदम अलग थलग खड़ा दिखाई देगा रोड मैप जी टेन समुख बनाने का और अगर भारत अमेरिका की पेशकश मानकर जी टेन या जी इलेवन में शामिल हो जाता है तो वेश्विक स्तर पर भारत की राजनीतिक और कूटनीतिक एहमिया और बढ़ जाए की इसके अलावा जुलाए में संयुक तराश्ट की सुरक्षा परिशद के अस्थाई सीट के लिए नई चुनाव प्रक्रिया के तहट चुनाव होने है इसमें इशिया पैसिफिक सीट से भारत प्रबल दावेदार है लेकिन भारत की कोशिश के बीच चीन और पाकिस्तान आते रहे हैं पर अब अमेरिका इस सीट के लिए जिस तरह भारत का समर्थन कर रहा है उसे देखकर तो लगता है कि इस बार ये सीट भारत को जरूर मिल जाएगी इसके अलावा राश्टपती ट्रंप ने नए जी इलेवन समूफ में रूस को भी शामिल होने का नौता दिया है फिलहाल रूस ने अभी तक इसमें शामिल होने पर कोई बयान नहीं दिया है लेकिन अगर रूस जी इलेवन में शामिल हो गया तो ये चीन के लिए एक और बड़ा जटका साबित होगा यूं तो चीन रूस का सही होगी और एक मित्र देश है लेकिन सूत्रों की माने तो रूस चीन पर पूरा भरोसा नहीं करता है और उसकी एक बड़ी वजा है 1979 में दोनों देशों के बीच सीमा विवाद को लेकर हुई जंग इस जंग में रूस ने चीन को हरा दिया था हाला कि इस जंग के बाद दोनों देशों के रिष्टे तो सुधर गए लेकिन फिर भी रूस चीन के रवईये को लेकर उस पर विश्वास नहीं करता है ये भी एक बड़ी बजा है कि चीन को कितरत को जानते हूँ रूस भारत के साथ खड़ा हुआ असी बीच बड़ी कबर चीन सीमा विवात पर कॉंग्रिस नेता राहुल गांधी के बाद पूर्व पियम मनमोहन सिंग ने भी पियम मोदी पर बड़ा हमला बोला है उन्होंने का कि हम सरकार को आगाह करना चाहेंगे कि ब्रामक प्रचार कभी भी कूटनीती और मस्बूत नेतरत्व का विकल्प नहीं हो सकता है साथ उन्होंने ये भी कहा कि जूट के जो ये परिंदे बनाय जा रहा है सच को नहीं से दबाय जा सकता है मनमोहन सिंग ने भी अब राहुल गांधी के बाद सीधा निशाना प्रधानमित्री नरेंद्र मोधी पर साधा है और ये कहा है कि सरकार को आगा औरो ने किया कि भ्रामक प्रचार कभी भी कूट नीती और मस्बूत नेतर्तों का विकल्प नहीं हो सकता है अरोन हमाईजद हमाई सयोगी इस वक्त चुट चुट चुके है यानि अरोन अब चीन का जो मुद्दा है एक तरफ राहुल गांधी घेरी रहे थे और अब मनमोहन सिंग भी कुछ कह रहे है कि मनमोहन सिंग को इसलिए मैदान में आना पड़ा क्योंकि राहुल काधी काफी दिनों से अकेले ही एक तरस से अगर आप देखिए तो मोर्चा संभाले हुए थे और प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी और एंडिये सरकार से लगातार सवाल पूछ रहे थे और चीन इतना नाजुक मसला है चीन और भारत का संबन है वो बहुत ही नाजुक विदेश नीती का मसला है ऐसे मैं एक व्यक्ति जो 10 साल तक प्रदानमंत्री भारत का रहा हो यूपिये का प्रदानमंत्री रहा हो कॉंग्रस का वरिश्थ नेता हो उसका मैदान में ना आना कहीं कहीं सवाल उठा रही थी उसको कमजोर कर रहा था और इसलिए मनमोहन सिंह को मुझे लगता है पार्टी को सामने लाना पड़ा क्योंकि राहूल गांधी अकेले ही यह सवाल पूछ रहे थे यह बात सही है कि पार्टी भी उनके साथ कंदे से कंदा मिलाकर कुछ नेता लगातार प् कि ब्रामक प्रचार से सच को नहीं दबाया जा सकता यानि राहूल गांधी जो बात कह रहे हैं उन्हीं शब्दों को एक तरह से मनमोहन सिंह ने दोहराया और सरकार पर आरोप लगाया है कि वो अपने मंत्रियों द्वारा अपने तंत्रों द्वारा जूट फैला रही है य बिल्कुर अरसी बीच मैंसाथ विक्रांत यादों भी जोड़ चुके हैं विक्रांत एक तरफ जब राहूल गांधी ने ये सवाल उठाया जिसके जवाब में बीजेपी की कई नेता ये कहते नजर आया कि राचनिती नहीं करनी चाहिए राहूल गांधी को उसके बाद मनम मोहन सिंग अब ये सवाल उठा रहे हैं यानि एक चीज तो कॉंग्रेस के तरफ से बिल्कुल साफ है कि फिलहाल चीन का मुद्दा वो उठाते रहेंगे की है जो देश दस साल तक देश के प्रधानमंती रहे तो निशित तोर पर उनका बयान सामने आना पार्टी को ये लगता है कि एक बड़ा असर डालेगा और जिस तरीके से मनमौन सिंग ने अपनी बात कही है कही ना कहीं वो बीजेपी को भी परिशानी में डालेगा क्यों देखना दिल्चस्थ होगा कि सरकार अब इस मामले पर क्या कहती है क्योंकि अभी तक राहूल गांदी को जब राहूल गांदी बयान दे रहे थे तो लगातार बीजेपी के तमाम नेता उनकी बात को कह रहे थे कि उनकी राजनीती में गंभीरता की कमी है और वो लगातार बिना किसी सबूत के बिना किसी बात के बेस रिपैर की बाते उठाते हैं लेकिन अब मनमोहन सिंग का जब बयान सामने आया तो इस साफ दिखाता है कि कॉंग्रेस पार्टी एक सोची समझी रननीती के तहत इस मुद्दे पर सरकार को गेटने की कुशिश कर रही है ठीके विकरांट मैं आरे हूँ राहूल गांधी ने दरसल सोचल मीडिया पर एक वीडियो साचा कर गलवान घाटी में श्रहीद हुए जवानों को स्रधानजली भी दी है मार मैं तततने छोगने की कुश रोगने को रही हुए झाल झाल तो राहूल गांदी ने ये विडियो जारी करके एक बार फिर से निशाना साधा इससे पहले कॉंग्रिस के पूर्व अध्यक्ष राहूल गांदी के पियम मोदी पर ट्वीट के जरिये किये गए हमले पर बीजेपी अध्यक्ष रेपी नड़ा ने पलटवार किया विडियो कॉंफरेंसिंग के जरिये उत्तर प्रदेश जन समवाद रैली को समोधित करते हुए नड़ा ने कहा कि कॉंग्रिस का साथ भगवान भी नहीं दे रहे हैं राहूल गांधी के ट्वीट पर तंस कस्ते हुए नड़ा ने कहा कि पियम मोधी अब सुरेंदर मोधी हैं यानि नरो के नहीं सुरो के भी नेता हैं बीजेपी अध्यक्ष ने कॉंग्रिस के नेता पर कॉरोना काल में गयर जिम्मेदाराना काम करने और सेना का मनोबल तोडने का भी आरूप लगाया आपको बताते हैं कि राहूल गांधी ने अपने ट्वीच में सरेंडर मोधी की चके सुरेंदर मोधी लिख दिया था जिसके बाद बीजेपी अर्दैक्ष ने उन पर पलटवार किया अब नरेंदर मोधी इस सुरेंडर मोधी वो नरों के नेता नहीं अब सुरों के भी नेता है यह बात आपके जवान से निकलती है इस बात को समझना जाहिए आपके ट्यूटर से निकलती है अब गलवान भाटी की बात ले लिए जिस तरीके से भारत के फॉच वहां पर जीमाओं की रक्षा की है उनको उनकी शहादत यहां हम सब लोग याद करते हैं नमन करते हैं और पूरा देश उनके साथ थड़ा है वहां कॉंग्रेस पार्टी उनका मनुबल तोड़ने के लिए दिन रात एक कर रही है विक्रांत एक तरफ हम देख रहे हैं कि राहूल गांदी ने जो ट्वीट किया उसका जवाब जेपी नड़्डा दे रहे हैं तो क्या ये भी मुम्किन है बहुत जल्द कि आप जो मनमुहन सिंग कह रहे हैं उसका जवाब भी बीजेपी दे देखे बिल्कुल को कि पार्टी का और सरकार का एकमत राय है कि प्रधानमंत्री ने जब सर्वजर ये बैठक में हिस्सा लिया था तो उसमें साफ बात कही थी कि किस सरीके से बारतिय सेना ने वहाँ पर वीरता दिखाते हुए अपने भुवाग की रक्षा की और बीजेप सरकार कॉंग्रेस राजनीती कर रही है बाकी राजनीतिक तमाम दल सरकार के रुख के साथ थे सभी दलों ने एकाह था कि इस मुद्दे पर सरकार ने जो कारवाई की है उसमें हम सरकार के साथ है लेकिन सिर्फ और सिर्फ कॉंग्रेस जो है वो अभी तक अलग रुख अपन और कॉंग्रेस राहूल गांदी सरकार के रूख को बताने के बावजूद जान बूच करके सवाल उठाने की कोशिश कर रहे हैं अरोन यानि जो मनमुहन सिंग कह रहे हैं वो बहुत तब किनकिन मुद्धों पर प्रकास जाल रहे हैं जो उन्होंने बात कही हैं उसमें क्या प्रमुग बाते कहीं हैं और आप इसका जवाब देना बीजेपी के लिए थोड़ा मुश्किल जरूर होगा क्योंकि राहूल गांदी को ये कहके कि वो राजनीती कर रहे हैं चीजों को समझ ने रहे हैं टाल सकते हैं लेकिन मनमोहन सिहिंग जो कि खुद इस चीजों को बहतर तरीके से समझते हैं उनका जवाब देना बीजेपी के लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा देखी अर्थ शास्त्र पर जब सवाल करते हैं मनमोहन सिह जितनी गंभीरता से लिया जाता है चुकि मनमोहन सिंग कम बोलते हैं बहुत कम बोलते हैं इसलिए जब वो बोलते हैं तो उसका वजन ज्यादा होता है और यह लाजिमी भी है जो वेक्तिदेश का प्रधानमंत्री दस साल रहा हो उसके हर शब्द की कीमत होनी चाहिए और इस मामले में भी उसको कम से कम पर कोई कपजा नहीं हुआ है लेकिन बात में जब खबर आ गई कि प्यंगोंग लेक पर जो फिंगर फोर और एट के बीच का जो इलाका था जो तकस्त था दोनों पेट्रोलिंग करते थे वहां वहां पर चीन ने कपजा कर लिया है इस तरह की बाते कहके राहूल गानी ने कामिल होने के लिए आज मॉस्को जा रहे हैं 24 जून को दूसरे विश्विद की जीत की 75 वी साल के रहे है पहले ये परेड 9 माई को होनी थी लेकिन कुरोना की वज़े से से टाल दिया गया था भारतीय सेना के तीनों अंगों के 75 जवान इस विक्ट्री परेड में हिस्सा ल अनंतनाग के वेरिनाग इलाके में जंगलों में मुट्भेड चल रही है आपको बता दे इस वक्त की बड़े खबर है दरसल सुरक्षाबल को जानकारी मिली थी कि जमो कश्मी के अनंतनाग में कुछ आतंकी छिपे हो सकते हैं जिसके बाद पूरे इलाके को घेर लिया और आतंकियों के लिए यह मुट्भेड जारी हुई अनंतनाग के वेरिनाग इलाका बता जा रहा है और जंगलों में यह मुट्भेड इस वक्त चल रही है रिफद अब्दुल्ला हमाई से वक्त हमाई स्योगी जुड़ चुके हैं रिफद कितने आतंकी बता जा रहे हैं तर्टेंटों और स्यरक्षाबलों के दर्मियान इस वकत मुडबेग चल रही है अभी यह क्या पाना मुश्किल है कि कितने मिलिटिट वहां पे हो सकते हैं लेकिन जिस तरीके से कॉंटाइक्ट एस्टाइबिश हुआ हो सकता है कि वहां पे दो से तीन मिलिटिट हो सकते हैं अलगातार बॉर्डन इंसर्च उपरेशन चल रहे हैं पूरे सौथ किश्मीर में आपको मालूम है कि कल भी सिरी नगर में एक एनकाउंटर हुआ जिसमें तीन मिलिटिट जो है वो मारे गए हालांकि एक जो मिलिटिट था उसमें जो समझे जा रहा है जो इन किया था वहां जो सौथ किश्मीर के इलाके हैं चाहे शुपाया हो अनंतनाग हो कुलगाम हो या कुलवामा हो वहां पे लगातार कॉर्ण सर्च उपरेशन किये जा रहे हैं तकरिबं 32 मिलिटिट जो है पिछले 15 दिनों में मारे गए हैं अलग-अलग एनकाउंटर्स में और तकरिबं 104 मि में तो लगातार कॉर्ण सर्च उपरेशन का सिलसला जा रहे हैं और अभी यह जो ऑपरेशन है यह वेरिनाग एरिया है यह अनंतनाग डिस्टिक में पढ़ता है वहां पर बेड़ाप शिरूप हो चुकी है आर्पिता उदर खूफिया सूत्रों के हवाले से खबर है कि पा पाइसाय और पाकिस्तान की सेना खैबर पखतुनवा में अलबदर के आतंकियों की भरती में जुटी है और आतंकिवादियों को भारती सीमा में गुसपैट कराने की कोशिश कर रही है इसी के तहट लोसी पर फारिंग की आर में गुसपैट का प्लान पाकिस्तान ने बनाय पनखुत्वां के नस्दीक मानसहरा के ट्रेनिंग क्यांप में अलबदर के 40-50 आतंक्यों को तयार किया जा रहा है। अवित क्या जानक्यों के मताबिक अलबदर के ट्रेंड आतंक्यों को पीओके के 8 मुगम जूरा दुदनिया लॉंच पैट पर गुस्पैट के लिए लाया गया है। की कोशिश कर रहा है और उनके जरिये आतंक्यों को लगातार गुस्पैट कराने की फिरास में है। मद्यप्रिदेश के रिवा में पुलिस के जवान पर एक लड़के को बिना वज़े पीटने का आरोप लगा। जिसमें दिखा कि पुलिस का एक जवान कुछ लोगों के सामने एक लड़के को बुरी तरह पीटने लगा। उसने उस लड़के को जमीन पर भी पटक दिया और पटकने के बाद उसके खुब पिटाई की। आना कि वहाँ खड़ा एक आदमी उसे रोकने की कोशिश करता दिखा लेकिन पुलिस वाले पर इसका कोई असर नहीं हुआ। वो उस पर मुख के बरसाता हुआ नजर आया। इस घटना का वीडियो वाइरल होने के बाद मामला पुलिस के बड़े अधिकारियों तक पहुंचा। वहीं पुलिस वाले के हाथों पिटने वाले लड़के ने भी थाने में शिकायत दर्च करवाई जिस पर आरोपी पुलिस वाले के खलाफ कारवाई की गई।